कुही तालुका के सिल्ली वार्ड नंबर एक में 21 सितंबर 2021 को सुबह हुई अतिवृष्टि से शिल्ली गांव में नदी का स्वरूप हो गया है। स्थानिक लोगों के घर के आगे जाने वाला रास्ता उसने भी बारिश के चलते तालाब का स्वरूप ले लिया है। घर के सामने सड़क पर जारी सिलसिला बारिश के कारण झील का स्वरूप बदल गया है। ऐसे में उनका घर से निकलना मुश्किल हो रहा है। परिणामी यहाँ के रहने वाले लोगों को घर से निकलना मुश्किल हो गया है। पीड़ित परिवारों ने मांग की है कि संबंधित प्रशासन स्थायी उपाय करे। यह स्थिति हमेशा क्षेत्र में बारिश होने पर देखने को मिलती है। शिल्ली रोड के दोनों ओर कोई बड़ा व पक्का नाला नहीं है। रोड भी कच्चा रास्ता है और सड़क बहुत नीचे बनी है, क्योंकि पिछली सड़क निर्माण की योजना नहीं थी, इसलिए तीन चार फीट पानी सड़क पर जमा हो गया। नतीजतन वहां रहने वाले नागरिकों का बाहर निकलना मुश्किल हो गया। पानी घर के दरवाजे तक गया और वाहनों को क्षतिग्रस्त कर दिया। इसे ध्यान में रखते हुए सरपंच और सचिव एवं सदस्यों के कार्यकाल में नागरिक सुविधाओं के तहत इस सड़क के मरम्मत कार्य को प्राथमिकता देने की स्वीकृति दी गई, जिसके मरम्मत कार्य को नागरिक सुविधाओं के तहत मरम्मत कार्य और पानी निकासी ठीक से हो। वर्तमान में श्रमिकों को तत्काल भेजकर नागरिकों को होने वाली असुविधा को दूर करने के उपाय किए जाए। सिल्ली के नागरिक ने इस समस्या के स्थायी समाधान की मांग की है। BCN news के लिए कुहे से संवाददाता की रिपोर्ट।